हेलो प्रेंस मेरी चैनल में आपका प्रेस स्वाकत है आज हम दिखेंगे कि वाटसप को हम अपने मॉबाइल की तरह लैपटॉप और कॉम्पूटर में कैसे चला सकते हैं यानि कि वाटसप को हम जैसे मॉबाइल में यूज़ कर रहे हैं वैसे ही हम चैटिंग, गैलरी, पीदिएफ, डॉक्यूमेंट, सेंड करना वगेरा कैसे हम लैपटॉप और कॉम्पूटर में यूज़ कर सकते हैं सेम नंबर हमारा लैप्टप और कॉम्पीटर में कैसे हम यूज कर सकते हैं उसके लिए वाटसेप में एक हमें ऑप्शन दिया गया है सेटिंग के अंदर वाटसेप वेब मेरे पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था QR कूड सेम तरह से हमें प्रोसेस करना है वाटसेप वेब हमें यूज करना है यानि कि हमारे मॉबाइल में जो वाटसेप वेब का ऑप्शन है उसको हमें ऑन करना है और हमें जो भी कॉम्पीटर और लैप्टप में जिसमें भी ह में चलाना है WhatsApp को उसके अंदर जाके सिंपल से एक वेबसाइट को टाइब करना है और उसमें WhatsApp का option on करना है तो चलो देखते हैं कि कैसे हम WhatsApp वेब को हमारे computer में भी use कर सकते हैं यानि कि computer और laptop में use कर सकते हैं लेट सी उसके लिए आपको उसके लिए आपको पहले अपना वेब ब्राउजर ओपन करना है वेब ब्राउजर यानि की Google Chrome Firefox जो भी हो उसमें आपको WhatsApp वेब लिखना है URL के अंदर जैसे ही आप WhatsApp वेब लिखोगे तो आपको WhatsApp वेब की लिंक प्रेजर्ट हो जाएगी उसके उपर क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने यह स्क्रीन प्रेजर्ट होगी उस स्क्रीन में आपको यह method दिये है त्री स्टेप दिये है आपको साइट में दिख रहा है QR कोड दिया है उसके नीचे है कीप मी साइन कीप मी साइन कीप मी साइन का ओप्शन है जो इसलिए उस होता है कि आप इन एक्टिव हो यानि कि आप थोड़े समय के लिए आप वाटसेप यूज नहीं कर रहे हो PC लैप्टोप या टैबलेट में तो उस टाम पर अगर आपको अपना वाटसेप चालू ही रखना है लैप्टोप में या किसी में भी आप यूज कर रहे हो तो किप मी साइन वाला जो आप्शन है वह आपको टिक मांक करना है जैसे ही आप टिक मांक करोगे तो वह अप जब इन एक्टिव होगे तो वह शेशन लॉग आउट नहीं करेगा और आपका वाटसेप कंटिनूसली चालू रखेगा ये मैठ़द थू हम हमारे मॉबाइल के अंदर वाटसेप चालू करेगे आपको QR कोड scan करवाना है यानि की सेम मैठ़र से आप अपने मॉबाइल में वाटसेप आउन करेगे ओके लेट्स सी अब हमें हमारे वाटसेप में जाना है मॉबाइल में वाटसेप आउन करना है उसमें साइट पे जो 3.da है उसके अंदर जाना है वो menu है हमारा वो menu में जाके आपको WhatsApp वेब का option मिलेगा वो open करना है जैसे ही आप WhatsApp वेब उपे click करोगे तो scan QR code का option आएगा उसको अपको अपने laptop के जो QR code है उसके साथ scan करना है जैसे ही आप अपना WhatsApp scan करोगे तो आपको अपनी screen पे WhatsApp मिल जाएगा आप देख सकते हो हमारे mobile में जैसे ही है वैसा ही WhatsApp है contact दिखाई दे रहा है नवारे mobile में setting आता है new group, create room ये सब वो हमारे mobile में जैसा होता है वैसा ही laptop वगेरे में दिखता है आप यहाँ message भी type कर सकते हो chatting कर सकते हो आप delete करना चाहो तो message को delete भी कर सकते हो same option जैसे mobile में आ रहा है वैसे ही laptop और computer में भी आएगा tablet में भी आएगा यहाँ पे attachment का भी option दिया है gallery है, camera है documents है camera में आप camera यूज करके camera में photo click कर सकते हो documents send कर सकते हो contact भी send कर सकते हो okay यह catalog वाला option मेरा अभी जो वाला whatsapp था वो business whatsapp था है इसलिए आपको यहाँ पे catalog का option दिखाई दे रहा है okay room create कर सकते हो वो business वाला whatsapp में available है okay इस तरह से आप अपना whatsapp laptop, computer, pc, tablet सब में use कर सकते हैं उस सीम जैसे हम mobile में use करते हैं हम अमरा profile भी change कर सकते हैं okay तो whatsapp में जैसे हम profile में जाके profile change करते थे वैसे ही हम laptop में भी कर सकते हैं किसी भी device में वैसे ही कर सकते हैं okay तो यह है कि कैसे हम whatsapp को हमारे laptop, pc, computer में भी use कर सकते हैं कैसे use करते हैं वह मैंने इस वीडियो में दिखा दिया है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको like और share ज़रूर करिए और अभी तक अपने मेरी चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज मेरी चैनल को subscribe कर दो और मेरे नए नए वीडियो की notification मिलती है रहे इसलिए इस bell button पे click कर दो thank you so much, bye bye